Hello everyone, welcome back. चलो अब चालू करते हैं लास्ट पार्ट ऑफ एक्सरसाइज 3.1, जहां पर हम देखने वाले ऐसे टाइप के क्वेश्चंस। ये क्या है पता नहीं। आज के लेक्चर में मैं Previous year Board Question भी सॉल्व कराने वाला हूँ। सबसे पहले बता दूं, ये जो क्वेश्चन दिया है ये एक्सरसाइज का है 3.1 क्वेश्चन नंबर 4 इधर का है। लेट it भी, आप लोग को तो मालूम है मैं सीक्वेंस अपने तरफ से देता हूँ। चलो स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन को डील करने से पहले सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट दे रहा हूँ, उसको आप लोग क्लियर कर लो। क्लियर कर लो, ऑलरेडी क्लियर किया है तो मैं एक छोटा सा हेडिंग लिखता हूँ, शॉर्ट रिवीजन। क्या लिखता हूँ? रिवीजन। यहाँ पर सुनो, रिवीजन लिखता हूँ। देखो ये आप लोग को याद होना चाहिए, ये हम लोग का हो चुका है पहला लेक्चर से। रिवीजन लिखा है, अगर न्यू हो तो ये तुम्हारे लिए नया रहेगा, लेकिन ओल्ड हो तो ये तुम्हारे लिए रिवीजन है। देखो क्या आप लोग को याद आ रहा है? पहला पॉइंट, अगर मैंने किसी भी फंक्शंस का डेरिवेटिव किया, क्या बोला गया है? किसी भी फंक्शंस का डेरिवेटिव किया तो यहां पर क्या हो जाता मालूम है बच्चा? एफ डैश ऑफ एक्स। याद आ रहा है बच्चा? फंक्शंस का डेरिवेटिव करने से डैश आता है, वापस इसका डेरिवेटिव करेगा तो डबल डैश आता है। चलो लेट it be, सिर्फ इतना याद रखना, फंक्शन का डेरिवेटिव किया तो क्या आ जाता है? एक डैश आ जाता है। लास्ट लेक्चर में किया है। अच्छा तुम लोग को मालूम है डेरिवेटिव और integration एक दूसरे के रिवर्स प्रोसेस होते हैं। इसका डेरिवेटिव किया तो ये आया, इसका integration करेंगे तो ये आएगा। इसका मतलब ये हम लोग को मालूम है, देयरफॉर integration किसका? एफ डैश ऑफ एक्स का integration. याद करो जैसे with respect to what x होता है ना, वैसे with respect to what x यहाँ पर ऐसा लिखते हैं। तो एक बार वापस फंक्शन का डेरिवेटिव किया तो f dash of x, f dash of x का integration किया तो एफ ऑफ एक्स। तो देखो एफ डैश ऑफ एक्स का integration कर रहा हूं तो क्या हो जाएगा मालूम है? एफ ऑफ एक्स। पहले बोलो यहाँ तक क्लियर है। एक्स्ट्रा एक चीज याद रखने का, प्लस सी, ये याद रखो, ये एक्स्ट्रा है, ये एक्स्ट्रा है, ये हर एक बच्चे को क्लियर होना चाहिए, हर एक बच्चे को क्लियर होना चाहिए। यहाँ तक क्लियर है बच्चा? होप सो तुम लोगों को ये समझा, फंक्शन का derivative f dash of x, तो एफ डैश ऑफ एक्स का integration एफ ऑफ एक्स। यहाँ पर एफ डैश ऑफ एक्स का integration f of x plus c आया। अब वो प्लस सी एक्स्ट्रा क्यों आया? लेक्चर नंबर 1 में अपन ने क्लियर किया, लेक्चर नंबर 01 में अपन ने देखा है ये क्यों एक्स्ट्रा सी आता है। ठीक है, ये पहला पॉइंट क्लियर है। किसी को दिक्कत? चलो आप लोगों को याद होगा मैंने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव चैप्टर में सिखाया था। क्या सिखाया था सर? मेरे को याद नहीं। चलो अच्छी बात है। अगर मैं एफ ऑफ एक्स लिखा हूं, यहां पर x square plus four x ऐसा कुछ तो लिखा हूं, प्लस सेवन ऐसा कुछ तो लिखा हूं, और मैंने किसी बच्चे को बोल दिया फाइंड एफ ऑफ वन, इसका मतलब समझता है? एक्स की जगह पे क्या लिखना है? देखो ना, यहां पर एक्स की जगह पे क्या लिखना है? वन। एक्स की जगह पे क्या लिखना है? वन। तो इसका मतलब अगर मैंने कहीं पर बच्चे लोग को पूछ लिया बेटा इसका मीनिंग क्या होता है एफ ऑफ वन, तो इसका मतलब क्या होता है मालूम है? एफ ऑफ एक्स में, एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे क्या लिखना है? वन। एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे क्या लिखना है? वन। अरे बच्चा समझ पा रहे हो, यहाँ पर ऐसा कुछ भी लिखा ना, x square plus four x plus seven, अगर मैंने बोला f of one find out कर, तो इसका मतलब एक्स की जगह पे क्या लिखना है? वन। तो मैं डायरेक्टली ये नहीं पूछ रहा हूँ, मैं डायरेक्टली ये पूछ रहा हूँ एफ ऑफ वन का मतलब क्या होता है? एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे क्या लिखना है? वन। अच्छा डाउट है, यहाँ पर आओ, यहाँ पर बताओ इसका मीनिंग क्या आएगा? अरे सर इजी है, बोलो दिमाग लगाओ। एफ ऑफ एक्स में, एफ ऑफ एक्स में x is equal to what seven. यहाँ तक क्लियर? चलो क्वेश्चन चेंज करता हूँ। यहाँ पर मुझे बताओ, यहाँ पर बताओ, ये डैश है, डैश डैश डैश, अच्छा थोड़ा टेढ़ा बना देता हूँ, डैश। एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे थ्री, गलत बोल रहे हो, अरे बच्चा डैश है डैश, तो इसका मतलब क्या आएगा, एफ डैश ऑफ एक्स में x is equal to three. ये डैश देखो, डैश देखना चाहिए। पहला पॉइंट ये क्लियर होता है, दूसरा पॉइंट ये क्लियर होता है। तीसरा पॉइंट, अपने को integration of x raise to n का फॉर्मूला आना चाहिए। क्या होता है, x raise to n plus one upon what n plus one plus c, याद रहेगा सबको? ओके, ये तो ये तो फॉर्मूला है, तो तीसरा पॉइंट बोलने की जरूरत नहीं है, वो फॉर्मूला है, ये सबको पता होना चाहिए। चलो स्टार्ट करते हैं फिर आज का लेक्चर। पहले प्लीज़ इसको दो मिनट के लिए देखना चाहिए क्या है क्या नहीं, एक बार देख लो आप लोग, देख लो देख लो, स्क्रीनशॉट मारना है तो स्क्रीनशॉट मार लो। सर आप भी आ रहे हो स्क्रीनशॉट में, ठीक है <laughs> मेरा भी स्क्रीनशॉट ले लो। <laughs> चलो यहाँ पर ये क्लियर हो गया, हटा दो इसको। रेड लाइन के ऊपर लिखना है तो लिख लो, रेड लाइन के ऊपर लिखना है तो लिख लो, हटा देता हूँ। चलो ठीक है। सो एवरीवन ये सबको रीड कर लो, एक बार रीड कर लो क्या पूछा है यहाँ पर इस क्वेश्चन में। If f dash of x, f of x नहीं दिया है, एफ डैश ऑफ एक्स दिया है, यहाँ पर कुछ तो लिखा है, डेटा दिया है और बोला फाइंड एफ ऑफ एक्स। ये बच्चा तेरे को मालूम है अगर मैंने इसका integration कर लिया ना, अरे देखो ना यार, यहाँ पर देखो मैं कैसे लिख रहा हूँ, यहाँ पर सोल्यूशन में ध्यान देना। अगर मैंने लिखा f dash of x is equal to और क्या लिखा है, x minus three upon x cube. मुझे एफ डैश ऑफ एक्स नहीं चाहिए, मुझे क्या पूछा है मालूम है आप लोग को, एफ ऑफ एक्स। तो तुम लोग को मालूम है एफ ऑफ एक्स कैसा फायदा आएगा, अगर मैंने इसका integration ले लिया ना तो एफ ऑफ एक्स आ जाएगा। तो हम लोग क्या लिखने का, integration both side, integrate both side with respect to what x. क्या बोलोगे, with respect to what x. इसका रियल मीनिंग क्या होता है मालूम है, इसके लेफ्ट साइड में एक नागिन लगाने का with respect to what x, इसके राइट साइड में एक नागिन लगाने का, बस क्लियर है। और with respect to what x याद करो, differentiate with respect to what x बोलते थे, derivative of left side, derivative of right side. यहाँ पर integrate both side with respect to what x, तो integration of left side, integration of right side. अब इसको डब्बा बनाने का, मेरे हिसाब से इसका मालूम है इसका आंसर क्या था, ये बताना इसका आंसर क्या था, एफ डैश ऑफ एक्स। अगर यहाँ पर लिखा तो इसका आंसर क्या हो गया, एफ ऑफ एक्स। तो ये पूरे का आंसर जो हो गया ना, पूरे का answer f of x. Congratulation, हम लोग को एफ ऑफ एक्स मिल गया। हाँ, integration तो कर राइट साइड का, ये नागिन इसके पास, ये नागिन इसके पास। ये देखो, ये यहाँ पर ये दिख रहा है एक्स रेस टू थ्री नीचे है। मैंने तुम लोग को क्या सिखाया था, इतना लेक्चर हो गया, मैंने आप लोगों को क्या बोला, ले-, सात लेक्चर हो गए, मैंने बोला नीचे जब ये नागिन भेजोगे तो पहले एक बार कंफर्मेशन लेने का कि सबका integration मार्केट में है या नहीं। इसका integration है, अरे बोला ना x raise to what n का फॉर्मूला क्या होता है, x raise to what n plus one upon what n plus one. कुछ नहीं है मतलब क्या, कुछ नहीं मतलब क्या, उसके वन है, तो यहाँ पर क्या आएगा वन, यहाँ पर क्या आएगा वन, तो एक्स स्क्वायर अपॉन में टू।
ये फॉर्मूला है। चलो इसका तो हो गया, इसका नहीं मालूम है, नहीं मैं बताता हूँ ना। यहाँ पर x माइनस थ्री को ऐसे रखो, ये x थ्री है ना जो नीचे x के पावर में थ्री, उसको ऊपर लेके जाओ, x raise to minus three. अब सॉर्टेड है। अब नागिन को इसके पास भेजो, नागिन को इसके पास भेजो, बोलो f of x is equal to क्या आएगा, integration of x d x minus ये नागिन इसके पास थ्री बाहर, क्योंकि थ्री एक कोएफिशिएंट जैसा काम करता है। इतना लेक्चर होने के बाद ये चिंदी लग रहा है। चलो आओ और बताओ क्या आएगा। F of x is equal to what बोलना चाहिए, इसका क्या, इसके ऊपर कुछ नहीं, मतलब one, x square upon what two minus three, इसका क्या x रेस टू what, मैंने बताया था x raise to what n का फॉर्मूला क्या होता है, x raise to what n plus one upon what n plus one, n की जगह पे माइनस थ्री है, minus three plus one upon one minus three plus one. भूलो मत, भूलो मत, integration करने के बाद एक एक्स्ट्रा सी आता है, क्यों आता है ये तुम लोगों को मालूम होना चाहिए। अगर नहीं मालूम है तो इसका मतलब तुम लोगों ने पहला लेक्चर नहीं देखा है बच्चा, पहला लेक्चर नहीं देखा है। चलो आगे बात करो, इसके बाद क्या आएगा सर, इजी है, यहाँ पर आओ बात करो, f of x, f of x is equal to what, क्या आएगा बच्चा बोलो, x square upon what two minus three, minus three plus one कितना, माइनस टू होता है, तो x raise to what minus two upon what minus two, चाहिए तो देख लो, प्लस सी। अच्छा एक काम करो, पहले इसको हटा दो, ये ना माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और x raise to minus two ऊपर है, नीचे जाएगा तो x रेस टू टू हो जाएगा। तो फाइनली ये दिखता कैसे, दिखता कैसे, x square upon what two दिखेगा कैसे, पहले ये देखो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस टू, तो वैसे ही है, नेगेटिव पावर हजम नहीं होता है। तो यहाँ पर फाइनली क्या आएगा थ्री अपॉन टू, तो ऐसा, ये समझा टू ऐसे ही, ये x raise to minus two है ना, ऊपर था नीचे हो गया तो क्या हो गया एक्स स्क्वायर प्लस सी। ये तुम लोग का एफ ऑफ एक्स मिल गया, क्या मिल गया बच्चा, एफ ऑफ एक्स, बल्ले बल्ले, क्योंकि क्वेश्चन में यही पूछा था, हाँ या ना, हाँ या ना, पहले ये बोलो एक बार वापस, एक बार वापस। एफ डैश ऑफ एक्स था, integration किया तो एफ डैश ऑफ एक्स का क्या हो गया एफ ऑफ एक्स, इधर integration इसके पास गया, इसके पास किया, सॉल्व किया, सॉल्व करना है, ये तो, ये तो चिंटुकला आइटम है, हो गया, आंसर आ गया ना। यहाँ पर ये एक्स्ट्रा कुछ तो लिख के दिया है, जब जब ऐसा एक्स्ट्रा लिख के देता है ना तो दे आर डिमांडिंग कि तुम लोग सी का वैल्यू भी फाइंड आउट करो। मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, अगेन रिपीट कर रहा हूँ, अगर उन्होंने कुछ ऐसा एक्स्ट्रा लिख के दिया है तो इसका मतलब दे आर डिमांडिंग कि तुम लोग सी का वैल्यू फाइंड आउट करो। ये एफ ऑफ एक्स है नो डाउट। यहाँ पर क्या दिया है बोलो, क्या दिया है बोलो ना, क्या दिया है, ये दिया है। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है बोलो ना, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पर लिखने का f of one is equal to what, हाँ क्या दिया है इलेवन अपॉन टू। इसका मतलब क्या होता है, एफ ऑफ वन का मतलब एफ ऑफ एक्स में, एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे वन डालना है। एक बार वापस बोलूँ, एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे वन डालना है, ठीक है। चलो यहाँ पर f of x put, put x is equal to what one, कहाँ पर, इन एफ ऑफ एक्स में, एफ ऑफ एक्स, हाँ यहाँ पर। अरे समझे कि नहीं समझे, अरे बच्चा बोलना बच्चा, सर ये क्या है, अरे छोड़ना, ये क्या मालूम है, ये क्या है, एक्स का वैल्यू डालोगे ना तो एफ ऑफ वन का वैल्यू इलेवन बाई टू है। तुम लोग ने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव नहीं सीखा शायद, नहीं सीखा रहेगा तो कोई दिक्कत है। इसका बताना, इसका बताना, ये कहाँ से है, ये कहाँ से है, मैंने अपने मन से लिखा क्या, नहीं ये गिवन है। चलो इसका बताओ, इसका बताओ, चलो पहले इसको सॉल्व करो, इसको बोलो put हाँ हिंदी में कैसे बोलते हैं, हिंदी एफ ऑफ एक्स में एक्स के जगह पे वन, इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, put x is equal to one in f of x. चलो एफ ऑफ एक्स में एक्स के जगह पे वन डालो, एक्स के जगह पे वन डालो, एफ ऑफ वन, हाँ वन, वन का स्क्वायर क्या हो गया, one upon two plus three upon two, x की जगह पे, चलो यहाँ पर लिख देता हूँ, नहीं तो बाद में गाली दोगे तुम लोग, बोलेंगे कहाँ गया ये सर, प्लस सी। हाँ यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखो एफ ऑफ वन का वैल्यू है, पहले एक्स के वैल्यू डाला, अब एफ ऑफ वन का वैल्यू क्या दिया, एफ ऑफ वन पूरा अक्खा की जगह पे क्या दिया, इलेवन अपॉन टू, ये होता है, समझा ये नहीं समझा, पहले एक्स का वैल्यू फिर उसका वैल्यू। <laughs> चलो यहाँ पर वन का square one upon two plus यहाँ पर क्या three upon two plus c, c का वैल्यू मिलेगा बस और कुछ नहीं, मतलब सी का वैल्यू मिलेगा, इसको अपडेट करो। अब क्या होता है मालूम है, eleven upon two is equal to what, यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो, देखो ना यहाँ पर, ये देखो ये दिख रहा बच्चा, नहीं जमता तो मैं बताता हूँ, देखो मैं कैसा बोल रहा हूँ, ये देखो ये जितना भी माल है ना, सी का वैल्यू चाहिए इसको रख, ये इधर प्लस कर रहा है, इधर क्या करेगा माइनस, ये इधर प्लस कर रहा है, इधर क्या करेगा minus, eleven upon two minus one upon two minus three upon two is equal to c. ये समझा बच्चा क्या किया, सी का वैल्यू लाने के लिए ये प्लस वाला इधर आ गया माइनस, ये प्लस वाला इधर आ गया माइनस, क्रॉस मल्टीप्लाई करने ही जा रहा था, देखा सबका डिनोमीटर सेम है, डिनोमीटर सेम है तो ये अच्छी बात है, एक ही बार लिखने का। बोलो eleven minus one minus three, ऊपर वाले को सॉल्व करो तुम लोग को मालूम पड़ेगा कुछ तो। बोलो यहाँ पर क्या है, ग्यारह में से ये कितना है, ग्यारह में से देखो ना इलेवन में से हाँ सात बचेगा, सात बचेगा, डायरेक्टली बोलो seven upon two is equal to c, that is c का वैल्यू मिल गया सेवन अपॉन टू। अब अगर सी का वैल्यू मिल गया, जो एफ ऑफ एक्स अधूरा था उसको पूरा कर दो। मतलब तुम लोग को एक चीज़ समझा, जब जब ऐसा एक्स्ट्रा डेटा देगा इसका मतलब वहां पर दे आर डिमांडिंग कि तुम लोग सी का वैल्यू फाइंड आउट करो। Integration करने के बाद एफ ऑफ एक्स मिल जाएगा, क्वेश्चन में जितना भी दिया रहेगा ना उसमें से अगर दो मार्क का क्वेश्चन है तो डेढ़ मार्क्स तो मिल ही गया। सी का वैल्यू नहीं निकाला उसके लिए आधा मार्क्स या तो एक मार्क्स कट कर सकते हो लोग, समझ पा रहे हो ये चीज़। तो यहाँ पर सी का वैल्यू निकालना भी जरूरी होता है। कब नहीं निकालना है, अगर ये एक्स्ट्रा डेटा नहीं दिया होता तो इसका मतलब मैं ऐसे ही छोड़ूंगा। एक बार आया बोर्ड में, मैं सब कुछ कवर करूंगा, पहले बोलूँ यहाँ तक समझ गया, एक्स्ट्रा डेटा दिया है तो यहाँ से देखो एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे क्या लिखना है वन, ठीक है, सॉल्व किया, आंसर आ गया, सी का वैल्यू आ गया। अब लिखने का f of x become, f of x become, चलो बताओ एफ ऑफ एक्स क्या बन गया, बोलो एफ ऑफ एक्स बिकम्स, यहाँ पर f of x is equal to what, बोलो एक्स स्क्वायर अपॉन में two plus three upon two x square, और ये प्लस को इग्नोर करो, डायरेक्टली सी का वैल्यू बोलो क्या है सेवन अपॉन टू, ये आंसर है, ये याद रखना। किसी को दिक्कत? होप सो यहाँ तक समझ गया रहेगा, किसी को डाउट नहीं आना चाहिए। क्या समझा एक बार रिवाइज करो, नहीं आ रहा तो वीडियो को पीछे करो, एक बार वापस देखो, क्योंकि तुम लोग के पास ये फैसिलिटी अवेलेबल है यूट्यूब के साइड से, पीछे कर सकते हो, वापस देखो, अरे क्या ही जाता है, ठीक है। ये एक्सरसाइज के क्वेश्चन है, अभी मैं बोर्ड का भी क्वेश्चन कराऊंगा। होप सो तुम लोग को समझा एफ ऑफ एक्स, अगर एक्स्ट्रा डेटा है तो सी का वैल्यू भी निकालने का, अगर क्वेश्चन में कहीं पर छोटा ए छोटा बी के दिख रहा है तो उसका वैल्यू भी निकालना पड़ेगा। कैसे निकालेंगे मैं बताऊंगा, पहले इसको कॉपी कर लो।
सो गाइस यहाँ पर 1 मार्क का मार्च 2022 का क्वेश्चन है। ये सम डील करने से पहले आप लोग दिल पे हाथ रख के बोलो, दिल पे मतलब अंदर से हाथ मत रखना, ऐसा हाथ रखो और सच बताना, क्या आपने सातों के सातों लेक्चर देखा है? अगर हाँ तो ये क्वेश्चन डील कर सकते हो, अगर ना तो फिर ये क्वेश्चन डील नहीं कर सकते हो। जरा सोचो, 2 मिनट का वीडियो पॉज करने का एक बार कोशिश करो आप लोग। चलो यहाँ पर तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को बता देता हूँ, कुछ बच्चे ने ज़रूर गलती किया रहेगा। आप लोग को ये फॉर्मूला मालूम है बेसिक वाला? अरे सर हाँ यही तो मालूम है, x raise to n plus one upon what n plus one plus c, यही है ना बच्चा। देखो एक्स्ट्रा डेटा नहीं दिया मेरे को, सिर्फ बोला एफ डैश ऑफ एक्स दिया है और एफ ऑफ एक्स, सिर्फ integration करना है, काम खत्म करना है। चलो लिखते हैं इंटीग्रेट, बोलो क्या लिखोगे इंटीग्रेट, हाँ बोलो both side, both side with respect to what x, okay ये भी लिख लिया। फिर क्या आएगा, नागिन लेफ्ट साइड वाला with respect to what x, नागिन राइट साइड वाला with respect to what x, यही है ना, यही किया ना। अच्छा इसका आंसर तो मालूम पड़ गया एफ ऑफ एक्स, इसका आंसर अरे सर यही तो x raise to what n वाला फॉर्मूला, खत्म करो ना कहानी को, बोलो ना फिर x raise to what minus one plus one upon what minus one plus one plus c. आओ आगे x raise to what minus one plus one two मत लिखो, जीरो होता है और यहाँ पर जीरो होता है प्लस सी। तुम लोग को मालूम है anything raise to zero one होता है, जीरो नहीं होता है, और वन अपॉन जीरो क्या होता है इन्फिनिटी या नॉट डिफाइन। तो ये क्वेश्चन गलत है, मतलब ये सोल्यूशन गलत है। क्यों? आंसर इन्फिनिटी में आ रहा है, भाई लोग है तो पगला गया है, वहां पर चिल्ला चिल्ला के बोलता था कि एन का वैल्यू माइनस वन नहीं चलता है, माइनस वन रहेगा तो आंसर इन्फिनिटी में आता है। ये देखिए चीज, कुछ बच्चे तो जीरो लेकर आ रहे, जबरदस्ती सॉल्व कर रहे हैं, जीरो लेकर आ रहे, वन लेकर आ रहे, लेकिन हाँ जो मैं चाह रहा हूँ वो नहीं लेकर आ रहे। अरे भाई क्या कर रहे तू, वन मार्क गवाएगा, कंपलसरी क्वेश्चन है, इसके लिए कोई ऑप्शन नहीं होता Maharashtra State Board में। कंपलसरी करना है तो मिलेगा पूरा मार्क, नहीं करेगा तो जीरो मार्क्स। ऐसा नहीं ये नहीं आता तो दूसरा कर, नहीं कोई ऑप्शनल नहीं था, ये कंपलसरी वाला क्वेश्चन था। चार मार्क का क्वेश्चन कंपलसरी होता है, कोई ऑप्शन नहीं, चार ही क्वेश्चन, चार में से चार ही सॉल्व करो, ऐसा वाला क्वेश्चन। तो ये आप लोग ने गलती किया, तो क्या करने का सर, याद कर, याद कर, मैंने तेरे को सिखाया था, मैंने ही तेरे को सिखाया, याद करना, याद करना, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन होता है, इसको थोड़ा मॉडिफाइड, इंपॉर्टेंट स्टेप यही है। हाँ अगर यहाँ पर माइनस टू होता तो सेम करता, माइनस थ्री होता तो सेम करता, माइनस थ्री बाई टू होता तो सेम करता, यही वाला फॉर्मूला। लेकिन माइनस वन है ना, तो तेरे को याद कर, इसको मैं क्या करता था, वन अपॉन एक्स लिखता था, याद आ रहा है? अरे x raise to minus two है तो नीचे जाएगा तो एक्स स्क्वायर होता है, एक्स रेस टू और माइनस वन है, कोई integration नहीं है, सातवीं आठवीं का गणित है, पावर वाला, रूल ऑफ इंडाइसेस बोलते हैं पावर का। अब करो ना integration, अब करो ना, अब हो जाएगा, देखो अब हो जाएगा, गलती किया ठीक है, अब समझो वन अपॉन एक्स, इसका अंदर तो एफ ऑफ एक्स आ गया, इधर को मालूम है नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला, या वन अपॉन एक्स का integration डायरेक्टली अवेलेबल है, लॉग ऑफ एक्स।
आगे प्लस सी लिखने का, और यही तेरा फाइनल स्टेप है। सर सी का वैल्यू नहीं निकालने का, कहीं पर एक्स्ट्रा डेटा दिख रहा है क्या? नहीं, तो सी का वैल्यू नहीं निकालने का। ये इंपॉर्टेंट स्टेप है, ये इंपॉर्टेंट स्टेप है। कल के दिन ऐसा क्वेश्चन फ्यूचर में आ सकता है। कौन सा क्वेश्चन मैं बताता हूँ, ऐसे एक्स्ट्रा, यहाँ पर एक्स्ट्रा बात किया ना मैंने, बोला ना तुम लोग को बात करूंगा। अगर एफ डैश ऑफ एक्स है, यहाँ पर थ्री एक्स प्लस टू के पावर में ऐसा माइनस वन लिखा है, तो ये वही वाला फॉर्मूला है, a raise to x plus b, a x b, ऐसा वाला formula same, a x plus b n plus one upon what क्या होता है, n plus one into x के साथ जो चिपका रहता है, याद आ रहा है? ये फॉर्मूला मैंने सिखाया है बच्चा। तो अगर माइनस वन है तो ये वाला फॉर्मूला यूज नहीं करने का, फिर वही नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला, तो क्या करेंगे, f dash of x is equal to what, ये एक्स्ट्रा बात हो रहा है, मैंने बोला ना फ्यूचर में आ सकता है क्वेश्चन, कुछ भी हो जाए क्वेश्चन फ्यूचर में आ सकता है। इसके जगह पे ऐसा, हाँ माइनस टू रहेगा तो यही फॉर्मूला यूज कर, माइनस टू रहेगा तो minus two plus one, minus two plus one into x के साथ जो चिपका है, लेकिन माइनस वन रहेगा तो सबसे पहले आप लोग को उसको पॉजिटिव करना पड़ेगा। चलो ठीक है, इधर कुछ नहीं मतलब वन, इंटीग्रेट, इंटीग्रेट कर दो, इंटीग्रेट कर दो, हाँ integration of f dash of x d x, integration one upon three x plus two. मैंने आप लोग को क्या सिखाया था याद करो ना, नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला, चलो नीचे का डेरिवेटिव ऊपर करो, सम हो चुका है ग्यारह, सॉरी सात लेक्चर हो चुका है, सात लेक्चर हो चुका है। नीचे का डेरिवेटिव करो, नीचे का डेरिवेटिव करो, थ्री एक्स का डेरिवेटिव थ्री, टू का डेरिवेटिव जीरो, तो थ्री, ऊपर थ्री दिख रहा नहीं, तो मैंने आप लोग को क्या सिखाया था, थ्री से मल्टीप्लाई करने का, हाँ, और थ्री से डिवाइड करने का, याद आ रहा आप लोग को? अरे हाँ है ना बच्चा, तो अब करो ना वन अपॉन थ्री, नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला लॉग ऑफ नीचे वाला और प्लस सी, और जब नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला लिखते हैं तो यहाँ पर कोई नहीं, बरोबर नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला एग्जैक्ट आया तो लॉग ऑफ नीचे वाला, बस कोई एक्स के साथ चिपका चिपकी वाला गेम नहीं खेलने का, ये यहाँ पर खेलने का, यहाँ पर खेलने का। चलो इधर क्या आया, नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला, अगर ये नहीं समझा तो इसका मतलब तुम लोग ने लेक्चर देखा ही नहीं है। लॉग ऑफ नीचे वाला mod of f of x, ये नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला। अरे भाई सच बता रहा हूँ, दस सम किया ये रहेगा, दस सम, ये सात लेक्चर में दस सम ऐसा किया नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला। और प्लीज ऐसा नहीं बोलना सर एक्स के साथ जो चिपका उसको नीचे लिखने का, इसमें नहीं, देखो ऑलरेडी लिखा हुआ है, अगर ध्यान दोगे तो इसमें नहीं करने का। अगेन रिपीट कर रहा हूँ, नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाले में एक्स के साथ जो चिपका है उसको नीचे नहीं लिखने का, क्योंकि हम लोग अरेंजमेंट पहले ही कर देते हैं, वो ऑलरेडी आ गया है, समझ पा रहे हो ये चीज़। चलो इसको कॉपी करना चाहिए, ये नहीं समझा छोड़ दो, मेन तो ये था, लेकिन ये समझना चाहिए फ्यूचर में कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है वन मार्क के लिए, तो आप लोग को पता ना। इवन केस इधर माइनस टू होता तो मैं यही लिखता माइनस टू प्लस वन, अभी समझो यहाँ पर ऐसा लिखा रहता, माइनस टू लिखा रहता, यहाँ पर ऐसा है f dash of x is equal to three x plus two के पावर में माइनस टू लिखा है। अब मैं integration करता, integration करता ना तो क्या हो जाता मालूम है, ये तो f of x d x नहीं लिखा, यहाँ पर थ्री एक्स प्लस टू, हाँ ये वाला फॉर्मूला लगता है minus two plus one minus two plus one into x के साथ जो चिपका यहाँ पर, यहाँ पर क्यों नहीं लिखा, क्योंकि यहाँ पर रेडीमेड है, नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला साफ साफ है।
याद रहेगा सबको, यस और नो। जब नीचे का डेरिवेटिव ऊपर वाला तो एक्स के साथ जो चिपका चिपके वो नहीं लिखने का, बस बाकी जितने भी फॉर्मूले सीखे सब में लिखने का। ये तो टाइम पास है, ये टाइम पास है, ये भी टाइम पास समझ लो, तुम लोग को लगता है ये मेन है तो इसी का सिर्फ स्क्रीनशॉट लो, ऐसा कैसा लोगे <laughs> पूरा करोगे तो सब आएगा। प्लीज़ एक बार देखो, ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये भी समझना चाहिए, ठीक है। नहीं समझा, कमजोर स्टूडेंट रिलेटेड भी इसको इग्नोर करो, ऐसा कैसा इग्नोर करोगे तुम लोग, मेरे स्टूडेंट हो, FRIENDS ACADEMY के स्टूडेंट है, ऐसा कैसा इग्नोर करो, मैं हूँ ना। नहीं आया तो बताओ अपने तरफ से, सात लेक्चर देखा तो ये ईजी लगेगा, प्लीज़ इसको कॉपी करना चाहिए। सो गाइस थर्ड वाला क्वेश्चन एक बार रीड कर लो आप लोग, एक बार रीड कर लो। यस यस यस, हाँ, एफ डैश ऑफ एक्स दिया है, एफ डैश ऑफ एक्स दिया है, और पूछा क्या है, एफ ऑफ एक्स, ठीक है। एक्स्ट्रा दो डेटा दिया है, इसका मतलब दे आर डिमांडिंग कि सी का वैल्यू भी फाइंड आउट करो। याद करो मैंने बार बार बोल रहा हूँ, अगर एक्स्ट्रा डेटा दिया इसका मतलब सी का वैल्यू भी फाइंड आउट करो। सर एक छोटा सा क्वेश्चन है, क्या दो एक्स्ट्रा डेटा दिया है, इट मीन्स क्या दो चीज फाइंड आउट करना पड़ेगा? अगर तूने ये सोच लिया तो hats off to you, answer is yes. एक एक्स्ट्रा डेटा दिया रहता है ना तो केवल सी का वैल्यू निकालने का, दो एक्स्ट्रा डेटा दिया इसका मतलब दो वैल्यू निकालना है, अब दो अननोन वैल्यू क्या है वो देखना पड़ेगा। एक अननोन तो मालूम है सी निकालना है, दूसरा अननोन क्या है क्वेश्चन में देखो कहीं पर छोटा ए छोटा बी के, मतलब कोई ना कोई कांस्टेंट या कोएफिशिएंट रहेगा। जैसे कि इस क्वेश्चन में देखो के दिख रहा है, यस, इसका मतलब दो एक्स्ट्रा डेटा दो अननोन, वन मोर टाइम, दो एक्स्ट्रा डेटा तो दो अननोन, दो अननोन में एक तो सी रहेगा, दूसरा वाला क्वेश्चन से मिलेगा। अगर एक एक्स्ट्रा डेटा तो केवल सी निकालने का। यहां तक क्लियर है? चलो स्टार्ट करते हैं। और आया कभी था अक्टूबर 2015, 2015 मतलब समझ रहे हो ये 2024 है, आज से तकरीबन 9 साल पहले, अप्रॉक्स 9 साल पहले है ना, 2024 9 साल पहले अप्रॉक्स मान लो कि 2015, उस टाइम में तुम लोग शायद फिफ्थ स्टैंडर्ड में भी नहीं थे, तब के बच्चे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चे ये वाला सम सॉल्व कर रहे थे बोर्ड में, समझ पा रहे हो ये चीज़? देखो लेवल देखो, और हम लोग को क्या चिंदी चिंदी सम आ रहा है। ये देखो ये वाला सॉल्व करो ना, अगर मैं तुम लोग को बोलता हूँ चलो चैलेंज दिया करो सॉल्व, और चैलेंज एक्सेप्ट कर रहे हो वीडियो पॉज करके, तो हेड्स ऑफ टू यू, चलेगा। चलो ग्यारह ग्यारह रुपये का लग गया, अगर तुम लोग सॉल्व कर देते हो और आंसर मैच करते हो तो 11 रुपये मैं तुम लोग को करूँगा, और नहीं कर पाते तो तुम लोग मुझे 22 रुपये करना। हाँ डील पक्का? चलो अपना अपना पेटीएम नंबर दे देना। स्टार्ट, यहाँ पर वीडियो पॉज करके, सच्चे लोग यहाँ पर, चले असली में नहीं करूँगा रे भाग। <laughs> यहाँ पर एफ डैश ऑफ एक्स दिया है, एफ ऑफ एक्स पूछा है, तो सबसे पहले तो तुम लोगों को मालूम है ये एफ डैश ऑफ एक्स को हटाना है। एक्स्ट्रा डेटा बाद में देखेंगे, एक्स्ट्रा डेटा बाद में देखेंगे। सबसे पहले लिखते हैं इंटीग्रेट, इंटीग्रेट, हाँ 3 मार्क के लिए आया था, मार्क्स नहीं लिखा, integrate with respect to what x, चलो with respect to what x, both side नहीं लिखा। फिर नागिन ऑफ लेफ्ट साइड वाला, हाँ ठीक है, नागिन ऑफ राइट साइड वाला ना, राइट साइड वाला cos x minus sine x. देखने का ये तो के कांस्टेंट बोलो या तो कोई भी कोई भी बोलते हैं, कांस्टेंट का integration के एक्स होता है, कोई भी है। देखो ना इसके साथ एक्स चिपका हुआ है, ये वाले का आंसर क्या आ गया, एफ ऑफ एक्स। एक काम करने का, के को बाहर फेंक दो और नागिन इसके पास भेजो, नागिन इसके पास। अरे समझा, के ओवरऑल मल्टीप्लाई हो रहा है ना, नहीं जमता तो यहाँ पर चलो एक स्टेप और बढ़ा देता हूँ, एक स्टेप और बढ़ा देता हूँ। चलो बस आप लोगों को लगता है तो ये स्टेप स्किप करना चाहिए। एफ ऑफ एक्स के, चलो ये नागिन इसके बाद जाएगा, integration of cos x d x minus integration of sine x d x. आप लोग हेल्प करना चाहिए और मुझे बताओ क्या आएगा। हाँ एफ ऑफ एक्स के बताओ यहाँ पर क्या आएगा, देखते हैं देखते हैं। पहले तो कॉस एक्स का integration क्या होता है, please don't say minus sine x. Derivative में cos x of derivative minus sine x, C से चालू हुआ तो आंसर माइनस। कॉस एक्स का पहले साइन एक्स लिखो, अब देखने का क्या ये सी से चालू हुआ नहीं तो माइनस नहीं आएगा, ये माइनस का माइनस। साइन एक्स का integration कॉस एक्स, पहले कॉस एक्स लिख लो। अच्छा integration में अगर आंसर सी से चालू हो रहा है तो आंसर माइनस आएगा, ये माइनस लिखने से अच्छा यहाँ पर चलो लिख देता हूँ, बस प्लस सी भूलो मत। आगे क्या आएगा, एफ ऑफ एक्स के, यहाँ पर क्या आएगा, sine x plus cos x, आगे बोलने का प्लस सी। कॉन्ग्रेचुलेशन, क्यों सर बाप बने? नहीं नहीं, मेरे को एफ ऑफ एक्स मिल गया, आओ एफ ऑफ एक्स मिल गया। अरे हाँ या ना, यस और नो। अगर ध्यान से देखोगे इसके अंदर दो अननोन है, एक तो के है और एक तो सी है। यहाँ तक क्लियर हो गया? अरे यस और नो। चलो आप देखते हैं डेटा क्या क्या दिया है, डेटा क्या क्या दिया है। आओ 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 बच्चा मिलके सॉल्व करते, तुम और मैं मिलके सॉल्व करते। क्या दिया है सबसे पहले तो यहाँ पर दिया है f dash of zero equal to three, ये कहाँ से आया, गिवन। अच्छा इसका मतलब है, इसका मतलब क्या होता है, एफ डैश ऑफ जीरो का मतलब क्या होता है, एफ ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे जीरो, बरोबर। अरे नहीं यार डैश दिख रहा है, तो एफ डैश ऑफ एक्स में एक्स की जगह पे जीरो, तो इसका मतलब पुट, अरे इसका मतलब क्या था, put x is equal to zero in f of x, नहीं sir f dash of x. देखो एफ डैश ऑफ एक्स दिख रहा है क्या, कहां पर है, देखो दिखा। चलो इसके अंदर एक्स की जगह पे जीरो लिखते हैं, f dash of zero, yes, k का के आएगा, cos zero minus sine zero. अरे पहले बोलो हाँ या ना, ये समझा या नहीं समझा रे बच्चा, यस और नो, यस और नो। डरने का नहीं, डरने का नहीं, तुम्हारा भाई तुम्हारे साथ है, तुम्हारा Ashish Sir तुम्हारे साथ है, Ashish Sir नहीं भाई बोलो, ठीक है। यहाँ पर एफ डैश, ये समझा बच्चा ये कैसे लिखा, एक्स की जगह पे जीरो लिखना है, लेकिन किस में, एफ ऑफ एक्स में या एफ डैश ऑफ एक्स में, ऑप्शन दे रहा हूँ, एफ ऑफ एक्स में नहीं, एफ डैश डैश दिखता है ना, तो एक्स की जगह पे जीरो। अब क्या एफ डैश ऑफ जीरो का वैल्यू मार्केट में है, क्या है, थ्री के, कॉस जीरो, अब टेबल तो आना चाहिए, इतना तो तुम लोग को बता नहीं सकता ना। कॉस जीरो क्या होता है, कॉस जीरो क्या होता है, वन होता है, वन वन, और साइन जीरो क्या होता है, जीरो होता है।
One minus zero one, one into k k मतलब three is equal to k. Congratulation, क्यों सर? के का वैल्यू मिल गया। मैंने बोला था ना एक कंडीशन से एक वैल्यू मिलता है। दूसरा वाला देखते हैं नाउ. अभी क्या है यहाँ पर, वी हैव ऐसा लिखते हैं, वी हैव थोड़ा अच्छा लगता है English, we have also, also लिखते हैं, चलेगा। इतना इंग्लिश आता है मुझे, सच बोल रहा हूँ, मैथ्स वाला टीचर को इतना इंग्लिश आता है, वी हैव अल्सो बस। चलो यहाँ पर f of pi by two is equal to कितना है, पंद्रह। ये भी कहाँ से आया, गिवन। पहले तो मुझे इसका मतलब बताओ, एक्स की जगह पे पाई बाय टू लिखना है, लेकिन किसके एक्स में, एफ ऑफ एक्स में या एफ डैश ऑफ एक्स में? सर डैश नहीं है तो पुट, इसका मतलब क्या होता है, put x is equal to pi by two, pi by two का मतलब होता है नाइन्टी डिग्री। हाँ बच्चा, इन देखो एफ ऑफ एक्स में, चलो एफ ऑफ एक्स दिख रहा है, एफ ऑफ एक्स दिख रहा है, चलो चलो चलो, f of pi by two is equal to what, k चाहिए तो के का वैल्यू लिख दो, के का वैल्यू लिख देना, sine pi by two, sine pi by two plus cos pi by two, cos pi by two plus c. चलो वैल्यू पुटअप कर देते हैं। F of pi by two का वैल्यू एफ ऑफ पाई, हाँ लिखा है पंद्रह है, के का वैल्यू मिल चुका है, के का वैल्यू क्या मिला मालूम, three. Sine ninety, sine ninety, sine pi by two मतलब साइन नाइन्टी क्या होता है, साइन नाइन्टी वन होता है बच्चे, ये याद करने का, प्लस कॉस नाइन्टी, कॉस नाइन्टी जीरो होता है, प्लस सी। मुझे लगता है यस यहाँ से मेरे को सी का वैल्यू मिलने वाला है। हाँ बोलो क्या आएगा, बोलो आगे क्या आएगा, बोलो बोलो बोलो। Fifteen, fifteen is equal to what, one plus zero one, three plus c, three इधर ये मत बोलना थ्री इधर डिवाइड होगा, सी का वैल्यू इसको बंद करो, ये प्लस कर रहा है, इधर क्या करेगा minus, fifteen minus three is equal to c, मतलब सी का वैल्यू कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया। कॉन्ग्रेचुलेशन तुम लोगों को के और सी मिल गए, और एफ ऑफ एक्स तो था ही। अब एफ ऑफ एक्स का value, therefore f of x become, बोलो f of x become, f of x become, चलो बताओ बिकम क्या हो जाएगा, f of x is equal to what, k का वैल्यू क्या है three, sine x plus cos x, यहाँ पर ये प्लस को इग्नोर कर सकते हो तो करो प्लस, और यहाँ पर ट्वेल्व, ये आंसर है। क्या ही डाउट है बताओ, बोर्ड का क्वेश्चन है, कितना इजीली सॉल्व हुआ अक्टूबर दो हज़ार पंद्रह। मैंने बोला ना तुम लोग मेरा पैटर्न फॉलो करो, अपने आप आएगा। दुनिया का कोई भी क्वेश्चन होने तो सॉल्व होगा, हंड्रेड परसेंट सॉल्व होगा। एंट्रेंस दे रहे हो, जे डबल ई दे रहे हो, सी टी दे रहे हो, ऐसे क्वेश्चन देखे गए, बहुत बार देखे गए, तो प्लीज़ प्रैक्टिस करो ना यार, क्या ही जा रहा है। ये देखा एफ डैश ऑफ एक्स देखा, integration करना चालू कर। यहाँ पर ये अपना मंजिल है, लेकिन इस मंजिल में कुछ और भी चीज़ लगेगा। मंजिल में मुझे के लगने वाला सी लग रहा है, पहले देखूंगा कि एक्स्ट्रा डेटा दिया, हाँ तो निकालना पड़ेगा, नहीं दिया है तो मैं ऐसे ही छोड़ूंगा, यही मेरा फाइनल स्टेप रहेगा। चलो यहाँ पर दिया है तो एफ डैश ऑफ एक्स मतलब एक्स की जगह पे क्या लिखना है, जीरो, लेकिन किस में, एफ डैश ऑफ एक्स में, तो लिखा तो के का वैल्यू ये दिया, इसका मतलब एक्स की जगह पे क्या लिखना है, पाई बाय टू, लेकिन किस में, एफ ऑफ एक्स या एफ डैश ऑफ एक्स, देखो डैश नहीं है तो एफ ऑफ एक्स में सॉल्व किया तो मेरे को यहाँ पर सी का वैल्यू मिला और एफ ऑफ एक्स को अपडेट कर दिया। प्लीज कॉपी कर लो इसको।
सो गाइस, इस वीडियो में हम लोग इतने ही करेंगे। वीडियो अच्छा लगता रहेगा तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। बोलना अच्छा तो नहीं लगता, लेकिन क्या करें, बच्चे लोग क्या करते, वीडियो देख के भाग जाते। अरे कुछ तो कमेंट तो करो यार, बहुत मेहनत लगता है ये। अक्टूबर 2015 का क्वेश्चन कौन सा यूट्यूब वाला चैनल Maharashtra State Board का टीचर कौन सा सॉल्व करा रहा है, एक भी टीचर का नाम ले लो। कोई भी टीचर ऐसा इतना मेहनत करके बताता रहेगा तो बताना। अगर कर रहे हैं तो हेड्स ऑफ, मैं तो जानता नहीं, हम लोग छोटे यूट्यूबर है, लेकिन अगर कोई कर रहा है टीचर तो हेड्स ऑफ टू हिम या हर, ठीक है। प्लीज़ इस मेहनत के लिए लाइक करो, इस टीचिंग के लिए लाइक करो, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के bye bye, thank you so much. Practice करते रहो, कुछ भी डाउट हुआ तो मेरा डिस्क्रिप्शन में पर्सनल WhatsApp नंबर है, बिंदास मैसेज करना। मिलते हैं, बाय बाय।